Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको नाइन टेन ईयर बेबी के लिए बहुत ही प्यारी सी फ्रॉक बनाना सिखा रहे हैं। इसमें हमने साइड में प्लेट्स डाली है और यहाँ पर बेल्ट लगा दी है। इसके लिए हमने पौने तीन मीटर यानी two point seventy five centimetre cloth लिया है और इसकी पफ वाली हमने स्लीव्स बनाई है और हल्का सा बोट नेक इसमें हमने बनाया है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये यहाँ पर हमने दो पीस ले लिए हैं जिसकी लेंथ 47 इंच है। जितना भी हमारा कपड़ा है हमने इसको डबल करके रख लिया है पौने तीन मीटर का। अब हम इसकी चौड़ाई देखते हैं। इसकी चौड़ाई 41 इंच है। फ्रेंड्स, जितने अर्ज़ का हमारा कपड़ा होता है ये हमने पूरा रखा हुआ है 41 इंच, ये देख सकते हैं। अब हमें नीचे की साइड जुड़ा हुआ हिस्सा अपना कर लेना है और ऊपर की साइड यहाँ पर खुला हुआ हिस्सा हमने किया है। अब हम इसको ट्रायंगल शेप में फोल्ड कर लेते हैं। ये देख सकते हैं नीचे हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा इसमें बच गया है। इसी तरीके से हमें इसको फोल्ड करके रखना है। यहाँ पर ये देखिए ऐसे हमारी इसकी शेप आ गई है। अब ऊपर की साइड से हमें यहाँ से सिक्स इंच शोल्डर का निशान लगा लेना है और six point five inch length में आर्म होल का निशान लगा लेना है। चेस्ट हमें इसकी 8.5 इंच लेनी है। ऐसे करते हुए हम यहाँ पर चकोर निशान लगा लेते हैं। अब आर्म होल में हमें इसके गोलाई कर देनी है। वेस्ट लाइन हमें इसकी 6.5 इंच लेनी है और वेस्ट हमें 8 इंच लेनी है। अब यहाँ से नेक के बिल्कुल बीच में से हमें इसकी लेंथ लेनी है, तो हम 40 इंच इसकी लेंथ लेते हैं। फ्रेंड्स, जितना ये फैब्रिक है आप इसी में ही 11-12 ईयर बेबी के लिए भी फ्रॉक बना सकती हैं। ये हमने 40 इंच के यहाँ पर निशान लगा लिए हैं। अब हमें इस तरीके से इस निशान को मिला देना है। फ्रेंड्स, नीचे की साइड इसमें इतना जोड़ आएगा क्योंकि लेंथ बेबी की ज़्यादा है और अर्ज़ कम है। ये देखिए यहाँ से हमें 13 इंच पर योक के लिए निशान लगा लेना है। इस जगह से हमें 4 इंच पर इस निशान को लगा देना है और बाकी का निशान भी हमें 13 इंच पर लगा देना है। इसी तरह करते हुए हम 13 इंच पर ही सब जगह से इसमें निशान लगा लेते हैं। ये देखिए यहाँ साइड तक हम इसमें इस निशान को ले आए हैं।
अब ये हमारी Frock निशान लगकर तैयार हो गई है। नेक की चौड़ाई हमें यहाँ पर 2.5 इंच रखनी है और लेंथ में इसको 4 इंच रखना है। अब इसमें हम गोलाई कर देते हैं। फ्रेंड्स, इसका नेक हम थोड़ा सा बोट नेक बनाएंगे बैक और फ्रंट साइड से, जिससे ये बहुत ज़्यादा प्यारा लगता है। अब हम इसकी cutting कर लेते हैं। ये देखिए, नीचे की साइड से हमारा इतना जोड़ आया है, तो हम जो हमारा बचा हुआ कपड़ा है उसी में से ही नीचे की साइड से कपड़ा निकला है, उसी में से ही हम इसमें जोड़ डाल देते हैं। फ्रेंड्स, नीचे की साइड से हमने जुड़ा हुआ फैब्रिक अपना छोड़ा था, क्योंकि उसमें से बाद में हम कुछ भी बना सकते हैं। ये देखिए, जोड़ हमारा कट कर तैयार हो गया है। हमारे इसमें Frock में दो जोड़ आए हैं। अब हमें इसका योक cutting कर लेना है। जहाँ तक हमने निशान लगाया था, योक को बीच से 4 इंच छोड़ देना है और बाकी cutting कर लेना है। यहाँ पर हमने ये बी 4 इंच का छोड़ दिया है। अब हम बाकी योक अपना cutting कर लेते हैं। आर्म होल भी हमें ऐसे ही cutting कर लेना है। अब इसका नेक भी हम cutting कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ये Frock बनकर बहुत ही ज़्यादा प्यारी लगती है। एक बार आप भी अपनी बेबी के लिए ट्राई करें। ये देखिए, Frock हमारी कट चुकी है। कुछ इस तरह की शेप इसमें बैठ गई है। अब हम एक पीस को अलग कर देते हैं और एक पीस में आपको प्लेट्स डालकर दिखाते हैं। यहाँ पर हमें इस तरीके से करते हुए इसमें 5 प्लेट्स एक साइड में डालनी है और 5 प्लेट्स हमें इसमें दूसरी साइड में डालनी है। ये हमने बेल्ट के लिए फैब्रिक लिया है जिसकी चौड़ाई 3 इंच है और लेंथ में ये सभी पीस 24 इंच के हैं। हमें इसको डबल कर लेना है और यहाँ से वी शेप इसमें कर देनी है। सभी बेल्ट में हमें ऐसे ही वी शेप कर देनी है। ये यहाँ पर वी शेप हमने कर दी है। अब ये हमने नेक में और स्लीव्स में लगाने के लिए रेब की पाइपिंग ली है। फ्रेंड्स, पाइपिंग हमारी फुल रेब की होती है, वो ही ज़्यादा अच्छी लगती है, कम रेब की पाइपिंग अच्छी नहीं लगती। ये नीचे की साइड का बचा हुआ हमारा फैब्रिक है, इसको हम इस तरीके से फोल्ड कर लेते हैं और इसमें से हमें स्लीव्स बनानी है। अब ऊपर की साइड से हम यहाँ से इसकी लेंथ को माप लेते हैं। ये 12 इंच की लंबाई हो गई है। इस साइड से हमें इसमें 14 इंच की निशान लगाना है और यहाँ पर लेंथ में हमें 4 इंच रखना है। अब हम इसको cutting कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ये स्लीव्स हम पफ वाली बना रहे हैं। अब यहाँ से हम 2 इंच का निशान लगा लेते हैं और इसमें हल्की सी गोलाई कर देते हैं। अब हम इसको cutting कर लेते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये स्लीव्स हमारी कट गई हैं। यहाँ से फाइव इंच पर हमें निशान लगा लेना है और इसमें हल्का सा कट लगा लेते हैं ताकि हमें चुन्नटें डालने का हिस्सा पता चल जाए। ये हम बेल्ट को डबल कर लेते हैं और इसकी साइड में से सिलाई लगा लेते हैं। सभी बेल्ट हमें अपनी ऐसे ही तैयार कर लेनी है। फ्रेंड्स, यह फ़्रॉक हमने सिक्स सेवन ईयर बेबी के लिए भी अपने चैनल पर बनाई हुई है, जिसमें काफ़ी कमेंट आए कि हमें नौ, नाइन, टेन ईयर बेबी के लिए फ़्रॉक चाहिए, तो हम नाइन, टेन ईयर बेबी के लिए फ़्रॉक बना रहे हैं। अगर आपको सिक्स सेवन ईयर बेबी के लिए देखनी है तो आप हमारे चैनल पर से देख सकते हैं। सभी बेल्ट हमने अपनी सीधी कर लेनी है, ऐसे ही तैयार करके। ये देखिए चारों बेल्ट हमने अपनी तैयार कर ली है। ये स्लीव्स हैं, स्लीव्स में हमें बैक साइड पे अपनी पाइपिंग को रखना है और फ्रंट साइड पर पाइपिंग को पलटना है। पाइपिंग को हमें खींचना नहीं है, धीरे धीरे से करते हुए इस पर लगाना है। हल्का हल्का सा, बिल्कुल हल्का सा हमें पाइपिंग को खींचना है, क्योंकि स्लीव्स में भी हमारी रेब है और पाइपिंग भी हमारी रेब की है, नहीं तो हमारी फ्रो स्लीव्स का आगे का हिस्सा ज़्यादा हो जाएगा। अब हम इसको अंदर की साइड को फोल्ड कर लेते हैं और इसके ऊपर एक सिलाई लगा लेते हैं। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये देखिए हमने ये इस तरीके से पाइपिंग अपनी लगा ली है। अब हमने यहाँ पर अलेवन इंच की लास्टिक ली है, दो लास्टिक दोनों स्लीव्स के लिए ली है हमने। इसको हमें यहाँ पर लगाना है। वन पॉइंट फाइव इंच की दूरी हमें इसमें रखनी है और लास्टिक को यहाँ पर पक्का कर देते हैं। अब इतनी ही दूरी पर 1.5 इंच की दूरी पर हमें यहाँ पर लास्टिक को पक्का कर देना है, जिससे हमें लास्टिक कितनी खींचनी है पता चल जाए। फ्रेंड्स, अगर आपको इस तरीके से लास्टिक लगाने में परेशानी हो तो आप पहले इस पर निशान भी लगा सकती हैं 1.5 इंच का। ये लास्टिक हमें दो सिलाई से लगानी है, एक सिलाई हम लगा रहे हैं, दूसरी इसके बाद हमें लगानी है। ये देखिए इससे हमारी स्लीव्स में कितनी प्यारी सी चुन्नटें आ रही हैं। पफ स्लीव्स का फैशन आजकल बहुत ज़्यादा चल रहा है। आप किसी भी ड्रेस में बेबी के पफ स्लीव्स बना सकती हैं। अब हम दूसरी सिलाई इस पर लगा देते हैं खींचते हुए इसी तरीके से। इससे हमारी इलास्टिक बिल्कुल बराबर आती है, कहीं से चुन्नटें कम कहीं से ज़्यादा नहीं आती है। ये देखिए हमारी चुन्नटें डलकर लास्टिक डलकर कितनी प्यारी सी इसकी शेप बैठ गई है। अब ये जो हमने छोटा सा कट लगाया हुआ है यहाँ पर हमें इसमें चुन्नटें डाल लेनी है। आप यहाँ पर धागे की चुन्नटें भी डाल सकती हैं।
अब इन चुन्नटों को दूसरे कट तक हमें ले आना है। ये आप देख सकते हैं चुन्नटें डलकर हमारी स्लीव्स में कितने ज़्यादा, कितने प्यारे से पफ बैठ गए हैं, जो कि बेबी के पहनकर बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती हैं इस तरह की स्लीव्स। दूसरी स्लीव्स भी हमें ऐसे ही तैयार कर लेनी है। फ्रेंड्स, ये हमारा घेरे में जो हमने जोड़ डाला है उसको रख लेते हैं यहाँ पर Frock के हिस्से पर और इस पर सिलाई लगा देते हैं। दोनों जोड़ हमें सेम अपने इसी तरीके से जोड़कर तैयार कर लेने हैं नीचे के घेरे के। ये हमने जोड़ डालकर घेरा अपना तैयार कर लिया है। अब हम यहाँ पर जो हमारा योग और घेरा कटा हुआ है यहाँ पर प्लेट्स डालते हैं। ऐसे हम कपड़े को उठाते हैं और इसके अंदर प्लेट्स डाल लेते हैं। दूसरी प्लेट्स भी हमें ऐसे ही डालनी है। फ्रेंड्स, ध्यान करते हुए इनकी दूरी अंदर की जो कप फैब्रिक हमने लिया है वो हमें ध्यान करते हुए बिल्कुल बराबर लेना है। ये देख सकते हैं फाइव प्लेट्स हमारी डल गई हैं और बिल्कुल बराबर हमारी प्लेट्स और योग हो गया है। यहाँ से हम पक्का कर देते हैं इसको और निकाल लेते हैं। और दूसरी साइड पर भी हमें सेम ऐसे ही प्लेट्स इसमें डाल लेनी है। जहाँ तक हमने कट लगाया हुआ है, आधा इंच कट से एक्स्ट्रा प्लेट को हमें अंदर की साइड को रखना है। फाइव प्लेट्स हमें एक साइड में डालनी है इसमें और फाइव प्लेट्स हमें इसमें दूसरी साइड में डालनी है। बैक और फ्रंट में दोनों में सेम हमें ऐसे ही प्लेट्स अपनी डाल लेनी है। ये देखिए प्लेट्स डलकर ये बिल्कुल बराबर हिस्सा हमारा हो गया है। यहाँ पर ये हमने फोर पट्टियाँ ले ली हैं जिसकी चौड़ाई थ्री इंच है और लेंथ में ये सिक्स इंच है। अब हम इसको डबल कर लेते हैं और यहाँ पर सिलाई लगा देते हैं। अब हमें इस सिलाई को बीच के हिस्से में अपनी कर लेना है और इस पर साइड में सिलाई लगा देनी है। सभी पट्टियाँ हमें अपनी ऐसे ही सी कर तैयार कर लेनी है। ये हमने पट्टियाँ सी कर तैयार कर ली है। अब जो हमारी ये चुन्नटें डली हुई हैं, आधी पट्टी हमें घेरे के ऊपर रखनी है इसके और बीच में ये जोड़ कर देना है और आधी पट्टी योक के ऊपर करनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी बेल्ट है, तो हमने इस बेल्ट को इस पट्टी के नीचे की साइड को रख दिया है और इस पर सिलाई लगा दी है, जिससे इसकी बेल्ट की हिस्सा अंदर चला गया है। योक पर भी हम ऐसे ही इस साइड भी सिलाई लगा देते हैं। आप देख सकते हैं बेल्ट हमारी इसके नीचे दब गई है और इस साइड में हम बेल्ट को कर लेते हैं। दूसरी साइड में भी हमें सेम ऐसे ही पट्टी लगाकर तैयार करनी है।
हम पट्टी को लेते हैं और यहाँ पर हमें इसको रख कर लगाना है। अच्छी तरीके से सेट करते हुए हमें इस पट्टी को लगाना है और बेल्ट को अपनी इसके नीचे की साइड दाब देना है। ये देखिए, बेल्ट हमने इसके नीचे की साइड रखकर दाब दी है। अब हम घेरे वाली साइड में भी इस पट्टी को लगाकर सिलाई लगा देते हैं। इस तरीके से हमारा ये डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाता है। दूसरी साइड का भी, बैक साइड का भी हमें ऐसे ही डिज़ाइन बना लेना है। फ्रेंड्स, ये फ़्रॉक बनकर बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है और इसका नीचे से काफ़ी ज़्यादा घेरा हो जाता है। अब हम दोनों शोल्डर एक साथ जोड़ लेते हैं। शोल्डर पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए, जिससे हम साइड में स्लीव्स या पाइपिंग लगाते हैं तो ये जल्दी से खुलते नहीं हैं। अब हमें इसकी पाइपिंग को लगाना है। पाइपिंग हमने इसकी 1.5 इंच की cutting की हुई है। फ्रेंड्स, पाइपिंग को हमें धीरे धीरे से खींचना है और अंदर की सिलाई बिल्कुल बराबर करके इसके अंदर की साइड लगानी है। अंदर की सिलाई हमारी बराबर होती है तो हमारी पाइपिंग की शेप बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। हल्के हल्के से खींचते हुए हमें पाइपिंग को लगा देना है। ये हमने अपनी पाइपिंग लगाकर तैयार कर ली है। अब हमें इसको फोल्ड करते हुए इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई लगा देनी है। अंदर का सब फैब्रिक हमें इसके नीचे की साइड को कर देना है और जो सिलाई हमने अंदर की साइड पाइपिंग लगाने के लिए लगाई हुई थी उस सिलाई को भी हमें इसी पाइपिंग के नीचे दाब देना है, जिससे इसमें फिनिशिंग बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। ऐसे ही करते हुए धीरे धीरे से हमें अपनी पूरी पाइपिंग लगाकर तैयार कर लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये पाइपिंग हमारी कितनी प्यारी सी शेप इसकी बैठ गई है। बहुत ही प्यारी सी पाइपिंग लगकर तैयार हो गई है। अब हमें अपनी स्लीव्स इसमें लगानी है। स्लीव्स को हमें यहाँ से नीचे की साइड से रखना है और इस पर सिलाई लगा देनी है। फ्रेंड्स, एक बार आप अपनी स्लीव्स और आर्म होल की लेंथ माप लीजिए। अगर थोड़ी सी कम या ज़्यादा हो तो आप चुन्नटों को स्लीव्स की थोड़ी सी ज़्यादा भी कर सकती हैं और थोड़ी सी स्लीव्स की चुन्नटों को खोल भी सकती हैं।
ऐसे करते हुए हमें अपनी स्लीव्स लगाकर तैयार कर लेनी है। दूसरी स्लीव्स भी हमें ऐसे ही लगानी है और स्लीव्स पर भी हमें डबल सिलाई लगानी है। इस साइड की स्लीव्स भी हम ऐसे ही लगा लेते हैं। दोनों साइड की स्लीव्स हमने लगाकर तैयार कर ली है। अब हम इसमें साइड में फिटिंग की सिलाई लगा देते हैं। फ्रेंड्स, इसमें हमने फिटिंग इस तरह की रखी है कि आपकी बेबी अगर थोड़ी सी हेल्दी है तो उसके भी ये फ़्रॉक आ सकती है और अगर बेबी मीडियम है तो उसके भी ये फ़्रॉक आ सकती है, क्योंकि इसमें हमने बेल्ट लगाई हुई है। थोड़ी सी फिटिंग हम बेल्ट को टाइट या लूज़ बांधकर इसमें कर सकते हैं। दूसरी साइड में भी हमें इसमें फिटिंग की सिलाई ऐसे ही लगाकर तैयार कर लेनी है। अब हम इसमें नीचे का घेरा फोल्ड कर लेते हैं। फ्रेंड्स, इसमें नीचे की साइड हमारी फ्रॉक में गोलाई हो गई है तो घेरे को हमें बारीक फोल्ड कर लेना है। अगर आप चौड़ा घेरा मोड़ेंगी तो उसमें झोल आ जाएगा। अगर आप बारीक घेरा मोड़ती हैं तो आपके घेरे में बहुत ज़्यादा फिनिशिंग आएगी। सीधा घेरा तो हम कितना भी चौड़ा मोड़ सकते हैं, लेकिन अगर हमारा गोलाई वाला घेरा है तो उसको हमें बारीक मोड़ना चाहिए, फोल्ड बारीक करना चाहिए। अब हम इस पर किनारे पर एक सिलाई लगा देते हैं। दो सिलाई से ही हमने घेरा लगाया है। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, फ्रॉक हमारी बनकर कितनी प्यारी सी लग रही है। यहाँ पर हम बेबी की फिटिंग के हिसाब से इसको बांध देते हैं बेल्ट को, और इसमें पफ की स्लीव्स भी आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। इन स्लीव्स का आजकल बहुत ज़्यादा फैशन चल रहा है और इसका घेरा भी काफ़ी ज़्यादा हो गया है। प्लेट्स भी आप इसमें देख सकते हैं। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।